आज मेरे मन में ये विचार था कि आपसे मैं कुछ एक विषयों की स्पष्टता लूं, क्योंकि पिछले कई दिनों से वो विचार जो था मेरे मन में बड़ा अस्पष्ट रूप में उपस्थित है, लेकिन मैं स्वयं अपनी सहायता नहीं कर पा रहा और इसलिए मुझे आपसे दिशा निर्देश चाहिए और उसका स्पष्टीकरण भी चाहिए।
हम्म। हम्म।
और विषय जो है वो विषय है Prakash को लेकर के। सुनने और समझने में बड़ा सरल सा लगने वाला ये विषय है, लेकिन उतना ही ये मुश्किल भी है एक साथ।
हम्म।
जिस Prakash को लेकर के वेदों में इतनी चर्चा की गई है, इतना आग्रह दिखाया गया है और कई रूपों में उसकी उपासना भी की गई है।
हम्म।
यज्ञ कर्मकांड सारे का सारा जो है वो Prakash को लेकर के है, गायत्री सारी Prakash को लेकर के है। तो ये इस प्रकार का जो आग्रह है उससे किस प्रकार के Prakash की वैदिक ऋषि बात कर रहे हैं, या वो कौन सा Prakash है जिसके उपासना के लिए वो हमें प्रेरित करते हैं। और इस Prakash का जो दूसरा पक्ष हमें दिखाई देता है वो Kashmir Shaivism में दिखाई देता है कि वहां आकर के Prakash के ऊपर ही सारा का सारा जोर है। शिव को प्रकाशमय बना दिया गया है कि Prakash ही शिव है, इन दोनों में कोई अंतर नहीं है।
हम्म। हम्म।
अब जो शिव को Prakash रूप में हम कह रहे हैं और दूसरी तरफ जो वैदिक Prakash की हम बात कर रहे हैं, इन दोनों में क्या संबंध, अंतर संबंध है या इनकी कोई अंतर्धारा है? या काश्मीर शैव दर्शन को हम मान लें कि वो और कुछ नहीं, वो केवल एक वैदिक प्रकाशोपासना का एक भिन्न पद्धति या प्रकार है। इसके साथ जुड़ा हुआ जो तीसरा आयाम है Prakash का, वो मुझे महर्षि अरविंद का लगता है, जहां पर उनकी सावित्री जो है वो पुनः पुनः उसमें वो रेफरेंसेस दे रहे हैं Prakash को लेकर के, लाइट को लेकर के।
हम्म।
तो वो भी मुझे आपस में जुड़ता हुआ प्रतीत नहीं होता।
हम्म।
पता जरूर लगता है कि वो भी शब्द वही इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन उनकी अवधारणा, काश्मीर शैव दर्शन में Prakash की अवधारणा और वैदिक Prakash की जो अवधारणा है, इन तीनों के आपस के संबंध क्या है। वेद में तो ये भी दिखाई देता है कि भाई पहले वो अग्नि की उपासना करते हैं, फिर वो चंद्र तारक आदि की और सूर्य की उपासना, फिर उसको भी वो उपनिषदों में जाकर के नकार देते हैं और आत्म Prakash, आत्म विश्रांति, इस तरह के शब्दों का प्रयोग करने लगते हैं।
हम्म।
और इधर दूसरी तरफ Prakash और उसके साथ नितांत जुड़ा हुआ विमर्श जो है वो उसमें एक ऐसा कॉन्सेप्ट आ जाता है कि वो मेरे लिए समझना मुश्किल हो जाता है कि वैदिक Prakash और Prakash विमर्श क्या एक ही चीज है या अलग-अलग है।
हम्म।
तो इन तीन पक्षों को मैं चाहता हूं कि आप मेरे लिए थोड़ा सा स्पष्ट करें कि महर्षि अरविंद के Prakash की अवधारणा, कश्मीर शैव दर्शन में Prakash और वैदिक Prakash, इन तीनों के आपसी संबंध क्या हैं, या ये तीनों अलग अलग हैं, या ये किस अर्थ में या भिन्न हैं, या किस अर्थ में एक ही हैं, या कौन से इनके ऐसे आयाम हैं जिनको समझने में हम चूक रहे हैं। तो ये आप मुझे स्पष्ट करें।
नहीं, वास्तव में ये आशुतोष बात तो ये है बेटा कि अगर इस प्रकार की अवधारणाओं को समझना हो तो हमें मूल की तरफ जाना पड़ता है कि वो जो मूल की तरफ जब हम जाते हैं तो थोड़ा सा फिर एक तुलनात्मक सा भी अध्ययन होता है दोनों परंपराओं का। फिर उस तुलनात्मकता में से कुछ थोड़ा सा ये भी आता है कि कुछ उसमें पहले परस्पर विरुद्धता नजर आती है, फिर परस्पर विरुद्धता जो है वो फिर धीरे धीरे समन्वय में परिणत हो जाती है। समन्वय में परिणत हो जाती है ये है कि ये जो मनुष्य का जो बोध है, ये बोध को लेकर के ही सारी Prakash की अवधारणाएं चली हैं। और ये जो बोध है इसको हम प्रायः तीन उसको दृष्टियों से समझने का प्रयास करते हैं कि पहले तो खुद ही ये विचार करके हम बनाते हैं कि ये प्रमाता, प्रमाण और प्रमेय, और प्रमाता, प्रमाण और प्रमेय की त्रिपुटी जब हम बना लेते हैं तो उसमें ये जो प्रमेय है इसको बाह्य रूप में जब हम देखते हैं, हालांकि तीनों में प्रमा तो एक जो चीज है, प्रमा जिसे Prakash कहें हम, वो एक कॉमन है तीनों में। प्रमाता में भी प्रमा मुख्य है और प्रमाण में भी मुख्य है और प्रमेय में भी प्रमा शब्द प्रधान है। तो लेकिन ये तीनों के अंदर जो एक जिसे हम कहें कि एक योजनाबद्ध तरीके से जो एक कॉमन जो तत्व है वो प्रमा ही है। प्रमाता में भी प्रमा है और प्रमाण में भी प्रमा है और प्रमेय में भी प्रमा ही है।
तो लेकिन उपासना की दृष्टि से या सामान्यतः आरंभिक साधनाओं की दृष्टि से भी हम ये प्रमेय के ऊपर हमारा एम्फेसिस चला जाता है। प्रमेय जो है वो प्रमा को हम अगर Prakash स्वरूपा मान लें तो प्रमेय रूप में वो सूर्य, चंद्र और अग्नि, इन रूपों के अंदर हमारे सामने Prakash आता है। ये प्रमेय रूप में जो Prakash हमारे सम्मुख आ रहा है वो प्रमेय रूप में Prakash, जैसे हम कहते हैं ना कि सूर्य चंद्रमसा विव पुनर्दगता अग्निता जानता संगमेव,
जी।
और चंद्रमा की तरह सूर्य और चंद्र का जैसे Prakash है, ये Prakash आपस में जिस तरह से अन्वित होकर के इनकी गति चल रही है, इसी तरह से हम लोग भी आचरण करें इसी तरह का। ये वैदिक मंत्रों के अंदर ये सूर्य, चंद्र और अग्नि, तीन अग्नियों की बात की गई। और त्रयो वेदास्त्रयोग्नयः, तीनों वेद हैं, तीनों ही अग्नियां हैं। अब वेद ज्ञान रूप है, तो ज्ञान रूप होने से वेद जो है वो भी बोध रूप ही है, और जो Prakash है प्रमेय रूप में जिसका बोध हमें जो करवाने में सहायक हो रहा है वो भी Prakash रूप ही है। लेकिन ये Prakash हमारा सारे का सारा जो है हमारे इंद्रिय जगत के साथ, मानस जगत के साथ इसका बड़ा घनिष्ठ संबंध है। इसलिए प्रमेय दृष्टि से निगम में जो प्रकाशोपासना आई है वो एक बड़े व्यापक रूप में हमारे सामने आती है, क्योंकि हमारे चारों तरफ का जो वातावरण है वो सारे का सारा हमारा जो दैनंदिन क्रियाकलाप है, बोध है, सोच है, सब उसको वेद मूलतः शुरू करता है कि ये जो अंधकार है ये बड़ा तुच्छ है, और क्योंकि हमें पहले अंधकार से ही घबराहट होती है। ये प्राय स्थूल रूप में, प्रमेय रूप में अगर हम देखें तो अंधकार जो है हमारे लिए एक भयावह बन जाता है।
जी।
तो वो अंधकार का विरोध करने के लिए हमारा जो प्रमेय Prakash है, प्रमेय अंधकार भी प्रमेय है और Prakash भी प्रमेय है।
जी।
तो प्रमेय अंधकार को जो प्रमेय Prakash है वो दूर करता है। तो हमारी अवधारणा जो है, बौद्धिक अवधारणा जो हमारी इंद्रियात्मक इंद्रियों के माध्यम से बनने वाली जो अवधारणा है वो यही बनती है कि ये तीन तरह का Prakash है, सूर्य, चंद्र और ये जो अग्नि है। इसका कश्मीर शैव शास्त्र के अंदर भी इन तीन प्रकाशों का बराबर ये जिक्र करता है। कृष्णाद्वार केंद्र योनिर भुजगपतितनुस्तम ततः ये तो कुंडलीशा, हे शिव, ये तीनों की जो कुंडली बनती है कि अग्नि, चंद्रमा और सूर्य, ये तीनों Prakash जो हैं, इन सब के आधारभूत Prakash तुम हो। तो अब ये तुम हो कि जब बात आएगी तो हम धीरे से अगर जाकर के देखें कि ये जो प्रमेय Prakash है, प्रमेय Prakash है जिसकी हम उपासना करते हैं यज्ञ के अंदर, अपनी समस्त विधियों के अंदर, कर्मकांड में, उपासना में हम सूर्य को ही गगनलिंग मान करके उसकी उपासना कर सकते हैं।
जी।
नित्य सूर्य उपासना का विधान जो है वो वेदों के साथ जुड़ा हुआ है कि प्रातः काल ये सावित्री, गायत्री और सविता की उपासना अवश्य होनी ही चाहिए प्रत्येक स्थिति में, क्योंकि ये जो प्रमेय Prakash है, उपासना के लिए प्रमेय की अपेक्षा होती ही है। इसलिए ये जो प्रमेय Prakash है वो हमारे सामने तीन रूपों में आ रहा है और तीनों रूपों में वो हमारे लिए उपास्य है। लेकिन ये जो प्रमेय Prakash है, इसमें से हमारी जिज्ञासा जो होती है वो जब अंतर्मुखी होने लगती है तो फिर हम सोचते हैं कि प्रमेय से अब जरा उस प्रमाण की तरफ आ जाएं। प्रमाण में जो प्रमा है वो भी Prakash रूपा ही है, लेकिन यहाँ पर वो Prakash का स्वरूप बदल रहा है, वो चेतना में आ जाएगा।
हम्म। जी।
तो चंद्रमा मनसो जाता है, चंद्रमा मनसो जाता है, वो चंद्रमा और मन का संबंध बन गया है। बाहर जो था सौर Prakash के अंदर हमारी दिन की सारी दिनचर्या चल रही थी, लेकिन जब इंद्रियों का वो जगत से हम थोड़ा अंदर की तरफ आए, क्योंकि उसमें प्रमाण के रूप में हम मन को स्वीकार कर सकते हैं, क्योंकि हमारा जो बौद्धिक बोध है, हमारा जो जितना भी प्रमाण पक्ष है वो वास्तव में उसमें हमारा बुद्धि ही, मन या बुद्धि अंतःकरण जो है वही प्रमाण है उसमें। इसलिए अब हम प्रमेय से अंत साधना के अंदर जब लौटते हैं तो हम अपने प्रमाण की तरफ आते हैं, और प्रमाण की तरफ जब आते हैं तो प्रमाण में हमारा जितना भी ये बुद्धिवृत्तियां हैं वो सारे का सारा हमें Prakash के समझ आना जो है वो Prakash है। हम जब पूछते हैं किसी से कि तुम्हें ये बात समझ में आ गई, और वो ये बहुत देर का फंसा हुआ प्रश्न था, लेकिन आज क्लियर, और वो अपने आप को श्रद्धा से बड़ा कृतकृत्य होकर के स्वीकार कर लेता है।
जी।
तो वो एक एनलाइटनमेंट उसमें जो आई वो मानसिक बौद्धिक स्तर के ऊपर, प्रमाण के स्तर पर भी एक Prakash आता है। इसलिए प्रमाणों में भी ये चाहे प्रत्यक्ष प्रमाण है, अनुमान है, उपमान है, शब्द प्रमाण है, ये प्रमाणों की मीमांसा। तो अब वो ज्ञान जो प्रमेय रूप में बाहर था वो हमारे भीतर की तरफ जब हम चलते हैं तो वो उसमें हमारे अंतःकरण के सहयोग से उत्पन्न होने वाला Prakash, बाह्य Prakash को की वो आलोचना करता है। सूर्य उसके अंदर नहीं है, चंद्रमा उसके अंदर नहीं है, कुछ भी, लेकिन उनके बिंबों को लेकर के वो जो उसमें बौद्धिक अपना निर्माण करता है, एक संरचना करता है, Prakash की संरचना करता है, कविता लिखता है या कुछ और करता है, उसका चित्र अंदर उसके भीतर इमेजेस उठते हैं बिंबों के। इसका तंत्र और आगम में ये कहा कि भगवती जो त्रिपुरा है उसके तीन बिंब जो हैं, अब वो तो कमरे में बैठा है लेकिन कमरे में बैठे हुए तीन बिंबों का ध्यान कर रहा है। आदि रग्नि रविंदु बिंब निलयी रंब त्रिलिंग आत्म भी। हे अम्ब, ये तीन लिंग और तीन Prakash जो है, सूर्य, अग्नि और चंद्र, और ये इत्यादि इत्यादि जो जितने भी Prakash के बिंब हैं, इन बिंबों का अब वो अपना मानसिक या बौद्धिक सृष्टि से उनका आलोचन कर रहा है, उसका दर्शन कर रहा है। तो ये प्रमाण जो है वो भी हमारा ये एपिस्टेमोलॉजिकल फॉर्म ऑफ जो Prakash है वो प्रमाणों के अंदर हमें उपलब्ध होती है। लेकिन ये बात संतोषजनक नहीं होती, क्योंकि इसमें भी ये रहता है कि पहले मेरी जो चित्तवृत्ति थी वो प्रमेयाधीन थी और अब मैं जो बहुत बौद्धिकता के अंदर चला गया तो मैं प्रमाणाधीन चित्तवृत्ति बन गई। तो इसमें परापेक्षिता जो है, स्वातंत्र नहीं आया इसके अंदर। ये सारे का सारा बोझ जो रहा ये बाह्य विषयों के अधीन रहा, प्रमेय के अधीन रहा, फिर प्रमाण के अधीन हुआ। प्रमाण में थोड़ा सूक्ष्म हो गया, लेकिन उसमें भी हमें दूसरों के शब्द को ही प्रमाण मानना पड़ता है, दूसरों के ही प्रत्यक्ष अनुमान आदि वो सत्य मानना पड़ता है। तो उसका जो जिज्ञासु जो अपनी या योगी जिसे कह लें शैव शास्त्र के हिसाब से, वो जब उस यात्रा में चला हुआ है तो उसको लगता है कि ये जो प्रमेय Prakash है और जो प्रमाण Prakash है, ये सारे Prakash का जो मूल Prakash है वो है प्रमाता।
जी। हम्म।
वो प्रमाता जो है नहीं दृष्टि विपरिलोप हो, की दृष्टि का विपरिलोप नहीं होता है।
हम्म।
इसलिए वो दृष्टा जो है, ये अंधकार में भी जिसको ये बोध हो रहा है कि मैं हूं, यो हमस्मि सो हमस्मि, मैं अंधकार में भी वो अपने स्व को जानता है, वो स्वप्रकाशता उसमें अंधकार में भी Prakash लाने का प्रयास करता है। ये उसका जो अंतर Prakash है, जो प्रमाता है, वो सारे की सारी इस धारणा से हमें अग्रसर कर देता है कि ये जो हम ऊपर की दो धाराओं का जो बात करके आए हैं कि जिसे दर्शनों के अंदर कहा गया है मानाधीना मेय सिद्धि, ये हमारा दार्शनिकों में ये था कि मेय सिद्धि जो है, प्रमेय की सिद्धि जो है वो प्रमाण के अधीन है। यानी बाहर के Prakash को प्रकाशित करने वाला कौन है? प्रमाण प्रकाशित करने वाला है, उसकी जो कुछ भी पक्ष है उसका अध्ययन करने वाला वो है। लेकिन प्रमाणों से भी अधिक जो मूल उच्च जो स्रोत है वो ये बोध का, शैव शास्त्र के अंदर भी जब ये बात करते हैं तो वो कहते हैं प्रकाशात्मता चित शक्ति। Prakash को ये संभवतः तंत्रसार में जाके या अभिनव में संकेत किया है कि ये जो चित शक्ति है, जो चैतन्य है, यही वास्तव में Prakash है। इसलिए प्रमाता के रूप में जब हम आते हैं तो वहां चित्त को ही हम एकमात्र चैतन्य को ही, ये चैतन्य जिसके कारण ये सारे बोध, बुद्धि भी जाग उठती है, अहंकार भी जाग उठता है, ये सभी के सभी उस स्रोत से Prakash लेकर के प्रकाशित कर रहे हैं दूसरे जगत। इसलिए उपनिषदों के अंदर जब ये संकेत जिसका तुमने किया था, न तत्र सूर्यो भाति न चंद्र तारकम नेमा विद्युतो भांति कुतो यम अग्नि, प्रमाता के पास जो है वो प्रमाता शुद्ध जब अपने स्वरूप में होता है तो वो अपने आत्म स्वप्रकाशता के अंदर जब होता है, उस स्वप्रकाशता की स्थिति में जब हम जाते हैं तो उसके लिए हमें प्रमेयों की, प्रमाणों की अपेक्षा नहीं रहती है, क्योंकि वो मौलिक Prakash जो है उस मौलिक Prakash के कारण ही हमारे में बुद्धि में Prakash आया। स्रोत वहां है,
जी।
वो जो दृष्टा है, आलोक वहां पर चैतन्य प्रकाशात्मका चित शक्ति, वो चैतन्य चित शक्ति जो है वही Prakash स्वरूपा है। तो वहां से स्रोत जो है वो मूल, तो उससे क्या हुआ कि Prakash की माने हमारा जो अर्थ है मूलतः बना, वो बना चैतन्य, और ऊपर उसके जाकर के दूसरे स्तर के ऊपर बना प्रमाण, और उसी Prakash का तीसरे स्वरूप में बना प्रमेय।
तो तीनों जगह वो Prakash जो है, एक उसका आधिभौतिक रूप है, उसका आधिदैविक रूप है, और उसका ही Prakash का आध्यात्मिक पक्ष आ जाता है हमारे सम्मुख।
जी।
तो ये जो चिदात्मता है, जो चैतन्य है, इसी को कहा उसने कि चैतन्य ही पुरुष का स्वरूप है।
हम्म।
चैतन्य है, अगर ये उसमें संभवतः ये अभिनव का ही एक स्तोत्र के अंदर ज्ञानात् विभिन्न नहीं कश्चिदर्थः तत्तत्कृतः संविधि नास्ति भेदः, कि ज्ञानात् विभिन्न नहीं कश्चिदर्थः, बाह्य कोई ऐसा विषय नहीं है जो ज्ञान से अलग होकर के रहता है।
जी।
अगर ज्ञान ही नहीं है तो उसकी सत्ता की कल्पना भी नहीं की जा सकती। ज्ञान ही है जो उसको सत्ता दे रहा है।
हम्म।
ज्ञानात् विभिन्नो नहीं कश्चिद अर्थ है, कोई भी अर्थ पदार्थ जो है वो ज्ञान से किसी भी स्थिति में अलग है ही नहीं, तीनों काल में किसी भी स्थिति में अलग नहीं। तत्तत्कृतः संविधि नास्ति भेदः, वो बाहर उनका आपस में भेद दिखाई देता है, लेकिन संविद रूप में उनमें कहीं भेद नाम की वस्तु है ही नहीं है। वो कभी एक क्षण के लिए भी उस Prakash से अलग होते ही नहीं है। स्वयं प्रकाशाक्षतमाम, स्वयं Prakash प्रकाशाक्ष,
हम्म।
स्वयं Prakash जो अक्षतम निर्मलतम जो शिव स्वरूप है, प्रकाशात्मता है, ये तत्तत्कृत संविधि नास्ति भेदः, उसमें कहीं भेद नाम की वस्तु नहीं होती है।
हम्म।
वो जो अभिन्न Prakash है, वो पीछे से जो अभिन्न Prakash है वो प्रमाता में आते हुए, प्रमाण रूप में आते हुए कितने ही रूप धारण कर लेता है। कोई 4 प्रमाण मान रहा है, कोई 10 मान रहा है, कोई 12 मान रहा है, कोई 8 मान रहा है। प्रमाण जितने मनुष्य उतने ही प्रमाण सबके हैं।
हम्म।
तो प्रमाणों की ही सृष्टि का सारा जो एक नानात्व है, प्रमाणों का नानात्व, एपिस्टेमोलॉजिकल जिसे हम डाइवर्सिटी कह सकते हैं, सब लोगों की अपनी अपनी एपिस्टेमोलॉजी है, उसमें बहुत वैरायटी आ जाती है, और वो वैरायटी में भी छोटे छोटे एक Prakash तो उसमें से भी आता है।
हम्म।
वो स्वयं प्रत्यक्ष के अंदर भी एक प्रकाशात्मता है, वो अनुमान के अंदर भी प्रकाशात्मता है। अगर प्रकाशात्मता ना हो तो अनुमान जो है वो कुछ भी नहीं है।
जी।
सभी प्रमाणों के अंदर भी, लेकिन वो Prakash जो आ रहा है, प्रमाणों के अंदर जो Prakash है वो संपूर्ण Prakash नहीं है।
इसलिए ये जो संकेत करते हैं वो कि न तत्र सूर्यो भाति न चंद्र तारकम, कि वो प्रमाता के स्तर पर जब हम अंतस्थ होते हैं तो वहां तो न तो सूरज की अपेक्षा है, न चंद्रमा की अपेक्षा है, न चंद्रमा का वहां है, न तत्र सूर्यो भाति न चंद्र तारकम नेमा विद्युतो भांति, अरे बिजलियां भी नहीं चमकती वहां पर, कुतोयम अग्नि, और ये जो धुएं वाला अग्नि तत्व है ये वहां पर
हम्म।
तमेव भांतम। अब ये उसका तुम्हारे Prakash का जो पूर्ण स्वरूप आता है वो यहाँ तमेव भांतम अनुभाति सर्वम इदम सर्वम, सर्वम के माने के सारा प्रमेय प्रमाण व्यवहार सारे का सारा ही तमेव भांतम अनुभाति, ये जिसके Prakash से प्रकाशित हो रहे हैं, तमेव भांतम अनुभाति सर्वम तस्य भाषा सर्वमिदं विभाति, उसी की उस चैतन्य उस Prakash पुरुष के ही भाषा से सर्वमिदं विभाति, ये बाकी का सारा जो Prakash हो रहा है, ये जितने दूसरे Prakash हैं ये सब उसी के Prakash के ही, एक ही Prakash के लिए भिन्न भिन्न आयाम आपको दिखाई दे रहे हैं। इसलिए मूलतः Prakash शब्द जो है वो एक बोध की ही एक ऐसी अवस्था है जिस अवस्था के अंदर बोध का ही एक ऐसा अवस्था है, क्योंकि वो ये जो बोध है उसको हम इस चैतन्य के रूप में ऐसे स्वीकार कर रहे हैं कि जिसमें जिसका कभी अभाव होता ही नहीं है।
हम्म।
अभाव का भी अगर हमें पता लगता है तो उसी के कारण लगता है। अभाव को भी अगर कोई जानता है कि वो न सत था न असत था, वो ये भी नहीं था वो भी नहीं था, ये असत नहीं था सत नहीं था, इसका भी पता किसको लग रहा है? ये उसी चैतन्य के कारण ही पता लग रहा है कि न सत था न असत था, और फिर क्या था ये भी कुछ पता नहीं है। ये सारा नासदी सुप्त वगैरह
हम्म।
संकल्प शक्ति से जो उत्पन्न हुए हैं, तो ये उसमें प्रकाशात्मता चित शक्ति और ये जो उसका स्तोत्र है परमार्थ स्तव का है शायद, ये ज्ञानात् विभिन्नो नहीं कश्चिदर्थ तत्तत्कृत संविधि नास्ति भेद स्वयं प्रकाशाच तमेक धामनि ग्राह्य गृहीति प्रविभाग भेद।
ये ग्राह्य, ग्रहीता, ग्रहण, ये भी प्रविभाग उस बोध में नहीं है। तो वहां उस बोध में जाकर के जो आत्मविश्रांति, कश्मीर शैव शास्त्र कहता है प्रकाशस्य आत्मविश्रांति, Prakash की आत्मविश्रांति जो है ये उसकी स्वयं प्रकाशता है। जब वो स्वयं में प्रकाशित हो रहा है, जब वो स्वयं में प्रकाशित होता है तो फिर ये सूर्य, चंद्र, तारा इत्यादि ये Prakash वहां पर इनकी अपेक्षा रहती नहीं है।
हम्म।
इसलिए वो उसमें अनुत्तराष्टिका के अंदर भी वो ये कह देते हैं कि ये जो अनुत्तराष्टिका का वो स्तोत्र है कि उसमें हमारे यहाँ Prakash का जो कॉन्सेप्ट है वो इस तरह का नहीं है कि सूर्य का Prakash है कि चंद्रमा जैसा Prakash है कि वो उसमें अग्नि जैसा Prakash है। तो वहां पर वो उस मौलिक चैतन्य को ही एकमात्र Prakash मानते हैं। उस Prakash में ही विमर्श का जो स्वरूप बन रहा है, उसकी ही Prakash की ही शक्ति है, एक उसका ही एक पक्ष है, और वो स्वविमर्श जा रहा है तो उसके अंदर संपूर्ण जगत ही प्रकाशित हो रहा है। इसलिए भाव अभाव जो कुछ भी है वो सभी ज्ञान का विषय है, और जो जो ज्ञान का विषय है उसको प्रकाशित करने वाला, अगर वो कहते कि 14 चंदा जेहि घट माही, वो चंद्रमा प्रकाशित हो जाए, सूर्य भी प्रकाशित है, लेकिन जो अंधा है उसके लिए, बेचारे के लिए वो उस Prakash का कोई मतलब ही नहीं, क्योंकि चाक्षुष Prakash जो है वो मंद पड़ा हुआ है, चाक्षुष Prakash नहीं है। ऐसे ही जिसका वो चाक्षुष Prakash जिसके पास नहीं है तो उसके लिए ये बाह्य प्रमेय Prakash होते हुए भी ना के बराबर ही है। तो इसलिए Prakash की कल्पना ये है। दूसरी बात रही है कि ये जो निगम है, वैदिक शास्त्र जो है, वैदिक शास्त्रों में जो ब्राह्मण ग्रंथों के अंदर ये प्रमेय और प्रमाण, क्योंकि जगत के अंदर तीनों व्यवहारों से व्यवहार जगत जो है वो त्रिपुटी से ही चलता है।
इसलिए त्रिपुटी से जब चलता है, व्यवहार जगत त्रिपुटी से चलता है, और जो अनुभव जगत है वो उसमें वो दृष्टा के Prakash से ही प्रकाशित है। ये अंतर समझ लेना चाहिए जिसका उपनिषदों के अंदर बार बार संकेत कर दिया गया है।
हम्म।
इसलिए संहिता भाग में और उपनिषदों के अंदर दोनों बातें एक दूसरे के पूरक हैं, एक ही बात को समझा रहे हैं, लेकिन तीनों को जरा वो समझाने की प्रक्रिया जो है वो अपनी अपनी ढंग से होती है ऋषियों की। तो श्री अरविंद की बात ये थी कि श्री अरविंद मूलतः जो मैं समझता हूँ कि जन्मजात उनको जो संस्कार गहरा रहा वो शक्ति साधना का उनका मौलिक संस्कार बहुत पहले था, और वो शक्ति साधना का संस्कार जो है वो उन्हें शाक्ता द्वैत की तरफ ले जाता है, ज्यादा शाक्ता द्वैत की तरफ ले जाता है।
हम्म।
उनके लिए एक फीमेल प्रिंसिपल जो है वो बड़ा प्रमुख हो जाता है, लेकिन वो फीमेल प्रिंसिपल का मतलब कोई सिंपल फीमेल जैसे हम जिसे समझते हैं ऐसा ही नहीं है। सावित्री का अर्थ वहां पर स्त्री तो है, नाम है एक, लेकिन वो प्रतिनिधित्व किसका कर रही है, कौन सी चेतना का प्रतिनिधित्व कर रही है, वो सारी की सारी जो है वो उसके स्रोत जो हैं शाक्ता द्वैत के मौलिक स्रोत अगर हैं तो वो आपको ये वैदिक उपासना में आपको मिलेंगे शाक्ता द्वैत के बहुत सारे।
हम्म।
और यही कारण संभवतः है, मैं समझता हूँ कि मीमांसकों ने शक्ति को पदार्थ जब स्वीकार किया, क्योंकि मीमांसक तो वेद के बहुत ही पक्षधर हैं, निगम मीमांसा के, तो शक्ति की उपासना करने वाले जो लोग हैं वो शाक्तोपासना के अंदर वो उसी को ही Prakash स्वरूपा मान के चलते हैं। त्रिपुरा को, भगवती शक्ति को, त्रिपुरा को वो लोग ये तीन प्रकाशों के रूप में बाहर देखते हैं कि तीनों ये मंडल हैं, सूर्य मंडल है, चंद्र मंडल, अग्नि मंडल, ये सब के सब उन्होंने उसी प्रकार से प्रकाशोपासना उन्होंने की है। तो मूलतः अगर ये देखते हैं तो ये जो काश्मीर शैव शास्त्र के भी जो विद्वान थे, ये भी शाक्त उपासना में इनका भी विमर्श शक्ति जो है, इनमें भी शाक्तोपासना के बहुत अभिनव गुप्त जैसे लोग अपने आप को बड़ा शाक्त स्वीकार करते हैं, मानते हैं, बार बार जिक्र करते हैं उसका।
हम्म।
और बल्कि सोमानंद का तो वो बड़ा वो है कि ये यस्या ज्योतिष स्वरूपाया, जिस ज्योति स्वरूपा भगवती का हम लोगों ने शिव नाम रख दिया है, हमने उसको मतलब वो मूलतः वो जो शक्ति है, हमने व्यपदेश तस्मै, हमने उसका व्यपदेश नाम शिव कर दिया है, लेकिन मूलतः वो तो शक्ति ही है।
हम्म। हाँ जी।
तो Kashmir Shaivism जो है वो भी शाक्त परंपरा को समझता था, लेकिन ये शाक्त परंपरा मोहनजोदड़ो हड़प्पा वाली शाक्त परंपरा से जरा उसमें इसको मिक्सअप नहीं लोग कर देते हैं, पर मूलतः ये जो कश्मीर शैवाचार्य थे, इन सब की पृष्ठभूमि सारी संस्कृत शास्त्रों की पृष्ठभूमि थी। ये सभी लोग संस्कृत शास्त्रों के अंदर पारंगत लोग थे, इसलिए अपने जो मौलिक जो इनकी एक भाषा के माध्यम से शब्द का अनुष्ठान करने से, एक भाषा का अनुष्ठान करने से उसमें एक कॉमन बोध तो था ही था।
हम्म।
सिर्फ ये था कि शाक्त साधना में यज्ञ आदि कर्मकांड को भी महत्व उतना ही दिया गया, Prakash की बाह्योपासना को भी, क्योंकि बाहर भी वही है तो अंदर भी वही है, और वहां पर उसमें Prakash के ऊपर बल चला गया, क्योंकि वहां पर योग और समाधि के अंदर जो दृष्टा की दृष्टि का जो है स्वरूप है, Prakash जो है, वो वहां पर उन्होंने उसको शिव रूप करके शिवता के अंदर उसको समाहित कर दिया। लेकिन शाक्त तो कश्मीरी लोग हैं ही हैं, क्योंकि कौल मत जो है वो अगर उसको देखें हम, और त्रिक सिद्धांत के अंदर भी शाक्त साधना का बहुत बहुत महत्व है। अब तो और अरविंद जो है उन्होंने उसमें संभवतः उनकी पृष्ठभूमि क्योंकि तंत्र शास्त्र की भी थी और श्रुति के ऊपर भी उन्होंने कहा कि मैं जब पहले वेद पढ़ता था तो वेद मैंने जब ये पश्चिम के विद्वानों की दृष्टि से पढ़ा तो मुझे ऐसे लगा कि ये वेद में क्या है, ये तो कुछ खास बात है नहीं, इसमें तो एक हिस्टोरिकल फैक्ट से हैं तत्व, कुछ उसमें है नहीं। लेकिन फिर वो स्वीकार करते हैं कि लेकिन मैंने योगस्थ होकर के जब वैदिक मंत्रों को देखा तो मुझे लगा कि अरे ये सारे का सारा ही वेद के साथ जितनी भी आधुनिक दृष्टियां अनाचार कर रही हैं, वेद का प्रत्येक वर्ण, मंत्र, पद, अक्षर जो कुछ भी है वो सारे का सारा ही एक आध्यात्मिक, एक उत्तम जगत की ओर ले जाता है, और जिसका उन्होंने सप्त व्याहृतियों के रूप में बाद में निरूपण किया।
हम्म।
सातों व्याहृतियां जो है वो Prakash स्वरूप है। भू भुव स्व महा जन तपः सत्यम, सातों महाव्याहृतियां जो हैं वो सारी की सारी वो Prakash नीचे की ओर Prakash कैसे जा रहा है, Prakash का इधर को कैसे जा रहा है, उसकी कोई दिशा फिर चारों दिशाओं में फैल करके फिर उसकी कोई दिशा नहीं रहती।
हाँ जी, हाँ जी।
वो Prakash अपने आप में सत्यम में जाते जाते संपूर्णता का Prakash है। इसलिए वो जो संपूर्णता का Prakash है, उन्होंने उस वैदिक परंपरा से अपने आप को बिल्कुल, उनको ये कहीं संकोच नहीं हुआ ये कहते हुए कि बल्कि वैदिक उसमें आध्यात्मिक साधना के उन्होंने योग के माध्यम से प्रतिष्ठा की अपने आश्रम के अंदर, और बहुत सारे लोग उनके संस्कृत के बड़े बड़े आचार्य लोग जो थे उन्होंने उस दृष्टिकोण का समर्थन भी किया। इसलिए ये जो शाक्त उपासना है, ये इसको जब हम देखते हैं तो ये शैव क्रम में और आगम क्रम में और निगम क्रम में दोनों के अंदर दोनों का ये संधि स्थल बन जाता है।
हम्म।
इसलिए ये Prakash का जब हम अपने स्वरूप की तरफ जाते हैं तो चाहे वो अभिनव गुप्त जाएं, चाहे श्री अरविंद जाएं, चाहे कोई दूसरे आचार्य जाएं, आचार्य शंकर जाएं, कोई भी जो जाएंगे अपने, जब वो अपने तत्व स्वरूप की ओर अग्रसर होते हैं तो वहां पर वो ये चिदात्मा का Prakash जो है उसी को स्वीकृति देते हैं ये लोग। ये इनका एक, जैसे हम कहें कि ये एक पूरा राष्ट्र जो बनता है, ये राष्ट्र का भी अर्थ मूलतः Prakash से ही है।
हाँ जी, हाँ जी।
हाँ, रात्रि दीप्तों से राष्ट्र का ये भी Prakash की उपासना है।
हाँ जी, हाँ जी।
राष्ट्र जो है वो प्रकाशात्मक ही है, और ये राष्ट्र ऐसे ही बनता है कि कश्मीर से, कन्याकुमारी से, इधर से, बंगाल से, दक्षिण से, उत्तर से आचार्य शंकर ने जो चारों मठों की स्थापना की, वो चारों मठों की स्थापना को मंदिर बनाने के लिए मठों की स्थापना नहीं की है। कि चारों दिशाओं का बोध एक करने के लिए उनको उसका केंद्र एक बनाया। उपनिषदिक साधना, उपनिषदों के महावाक्यों को उन्होंने कहा कि ये आलोक स्तंभ है।
ये आलोक स्तंभ जो है, इस आलोक जो है उससे ये पता लगता है ये चैतन्य आत्मनो रूपम, चैतन्य ही आत्म का रूप है और ये सारे का सारा जो जगत है, ये सारे का सारा उस आत्म का ही Prakash है। जो आत्म का ही ये सारे का सारा जो Prakash है, सूर्य चंद्र नक्षत्र तारा, ये सारे Prakash में ये उसी चैतन्य का ही अभिव्यंजना कर रहे हैं। इसलिए जब आप अरविंद के साई दर्शन को देखेंगे तो उसमें शाक्ताद्वैत का <clears throat> वहां शिव का रेफरेंस भी कम आता है और वहां पर जो सावित्री लिखने के पीछे भी मूलतः संभवतः एक युग की अपेक्षा रही है, या कैसे रहा है कि उपनिषदों के अंदर एक नचिकेता है, एक पुरुष है कि जो यम के साथ मृत्यु के पास जाता है और मृत्यु से वो फिर प्रकाशोपासना लेकर के कि नहीं ये तुम इमा रामा सरथा सतूर्या नहीं दिशा लंबनिया मनुष्य, मुझे यम ये लालच दो, तुम मुझे वो चैतन्य का स्वरूप स्पष्ट करो, मौलिक आलोक क्या है, वो Prakash क्या है, और वो Prakash लेकर के नचिकेता वापस आता है।
हाँ जी। हम्म।
ऐसी ही स्थिति उस सावित्री की है। तो सावित्री को उन्होंने महाभारत के उपाख्यान से उठाया था और सावित्री के माध्यम से, लेकिन ऐसे लगता है कि वैदिक मंत्रों का जैसे साक्षात्कार सावित्री के कई पद्यों के अंदर ऐसे है कि जैसे वैदिक मंत्रों का ही उसमें चेतना को उनके अंदर आलोक उसमें विद्यमान है। तो वो उसका विशेष रूप से अध्ययन उदाहरणों के माध्यम से और भी किया जा सकता है।
हाँ जी, लेकिन ना मैं एक और थोड़ी सी जानना चाहता हूँ कि ये सारे Prakash के आपने तीनों पक्षों की बात की, वैदिक Prakash, काश्मीर शैव दर्शन और अरविंद के, तो इन सभी के प्रकाशों के जो इमेजेस हैं, वो इमेजेस में कैसे अंतर, मतलब उसको क्या समझूं मैं?
हाँ हाँ
क्योंकि वेद में जो Prakash के इमेजेस आते हैं और जिस तरह से सावित्री में अरविंद Prakash के इमेजेस के बारे में बात कर रहे हैं,
हाँ
काश्मीर शैव दर्शन में मुझे इस तरह से तो नहीं, दार्शनिक उसमें स्तोत्र साहित्य में तो होगा कि Prakash के इमेजेस क्या हैं, तो इसके ऊपर भी थोड़ी सी आप मुझे थोड़ा स्पष्टीकरण दें। हालांकि मुझे वो कोटेशन याद नहीं आ रही श्री अरविंद की कि जहाँ पर वो Prakash इन दरीचों से निकल करके बाहर आता है, कुछ इस तरह की वो इमेजेस वो देते हैं कि
हाँ। नहीं,
light emerge from some, कुछ इस तरह की वो है, मुझे इस वक्त याद नहीं है वो।
नहीं, वो जो देखो ये जो आलोक की जो बात है ना, क्योंकि अभिव्यक्ति जो है इस सृष्टि की अभिव्यक्ति में जो दो प्रधान तत्व हैं वो उसमें एक तो स्रोत शब्द है और दूसरा उसके अंदर आलोक है। संभवतः आनंद वर्धन ने अपने ग्रंथ का नाम ध्वन्यालोक इसी आधार पर रखा हो, कहीं मूल उसमें ये रहा हो।
हम्म।
ध्वनि और आलोक ये दो ही तत्व हैं जिनके माध्यम से ये हमें ये पता लगता है कि सृष्टि का होना और सृष्टि का परिवर्तन होना, सृष्टि में ये सारी गति आगति जो कुछ भी व्यवहार है सारे का सारा इन दोनों से ही पता चलता है। सृष्टि के मूल आधार ध्वनि और आलोक, जिसे तांत्रिक लोग नाद ब्रह्म कह देते हैं, नाद कह देते हैं, और उसको आलोक करके भी कह देते हैं, ज्योति रूप यस्या ज्योति स्वरूपाया,
हाँ जी।
यस्या ज्योति स्वरूपाया, उसमें शक्ति का जो स्वरूप है उसको ज्योति रूप ही माना है कि वो Prakash रूपा देवी जो है वो जलती हुई ज्योति को लेकर के ज्योति में ही उसकी उपासना करते हैं, लेकिन वो जो सामने जल रही ज्योति अग्नि मात्र वो एक प्रतीक है जलता हुआ।
हम्म। हम्म।
इसलिए वो जो अभिनव का वो पद्य जो है ना, आनंदोत्नवित्त मध्य मधवत नैवांगना
हम्म।
दीपार्केन्दुकृत प्रभा प्रकरवन नैव प्रकाशोदय। हमारे जहां पर Prakash का उदय जो है वो भैया ऐसे नहीं है। दीपार्केन्दुकृत प्रभा प्रकरवत, दीप के Prakash के समान या माने सूर्य के Prakash के समान या इंदु चंद्रमा के Prakash के समान यहाँ पर प्रकाशोदय नहीं है।
हम्म। हम्म।
हमारे जहाँ पर प्रकाशोदय जो है वो एक स्व की पूर्णता की अनुभूति है, वो जो एक मुक्तता का है, वो एक स्वच्छंदता का जो जिसमें मेरे स्व की उच्छलता आती है, जिसे स्वाच्छंद कहा है।
हम्म।
स्वच्छंद शब्द का प्रयोग यहाँ स्वतंत्रता और स्वच्छंदता का, स्वच्छ और स्वच्छंदता और स्वतंत्रता शब्द का
एक ना मुझे ये थोड़ा-सा बहुत सरल से वाक्य हैं, लेकिन मुझे वो कई बार स्पष्ट नहीं हो पाते। मैं जब भाषा की दृष्टि से उनको पकड़ने की कोशिश करता हूँ, जैसे Prakash मात्र तनु शिव की हम बात कर देते हैं, Prakash शिव है, हम ये इस तरह के वाक्य भी प्रयोग कर रहे हैं। तो ये Prakash और शिव दो-दो शब्दों का प्रयोग करके मैं वाक्य में क्या बता रहा हूँ? क्या एक दूसरे के संबंध को, इसका मतलब फिर वो बात एक नहीं है। तो क्या मिस कर जाता हूँ वहाँ पे कि Prakash मात्र तनु कह रहा हूँ, फिर भाई शिव है तो शिव ही कह लो, शिवा शिवा एक
नहीं,
कहा क्या जाता, उसी के ऊपर इंसिस्ट करना है, उसको दूसरे शब्द से ला करके फिर मैं उसकी सत्ता को सिद्ध करने का प्रयास करता हूँ, उसके ऊपर इंसिस्ट करता हूँ बार-बार। ये भाषा के ये क्या
नहीं, वो ऐसे है कि सृष्टि का
है? और ये आगे चल के तो भक्ति काल में तो मुझे लगता है कि ये तो बहुत ही इसका प्रभाव तो बहुत ही दिखाई देता है।
नहीं, वो ये है कि जो हमारा वाक तत्व है ना, वाक तत्व है जिसके द्वारा हम ज्ञान प्राप्त करते हैं, वो जिस वाक के द्वारा ज्ञान प्राप्त करते हैं वो अपने बहुत सारे रूपों में वो हमको उलझा देती है।
जी।
हम एक शब्द से कहना चाहते हैं, फिर लगता है कि नहीं, उससे नहीं कहा नहीं गया है, इसको जरा इस ढंग से कह लेते हैं। वो आपकी समस्या है, वो मनुष्य की समस्या है कि वो कवि की समस्या है कि वो उसे वो कहने के बाद भी लगता है कि नहीं, बात कही नहीं गई। ये फिर एक कहूं तो है नहीं, अब एक कहता हूं तो भी क्या कहूं, एक कैसे कह दूं उसको कि वो एक है, क्योंकि एक तो संख्या है और वो क्या संख्या के अधीन है, तो एक कहूं तो है नहीं, और दो कहूं तो गाली, और दो कहूं उसको सत्य को तो वो गाली बन जाती है। तो है कि है जैसा तैसा रहे कहे कबीर बिचारी।
<chuckles>
वो क्योंकि उसको वो मानते हैं कि उसके विषय में जब मैं कहता हूं पातु महेश Prakash मात्र तनु, ये पद जो है, जो संस्कृत का पंडित है, विद्वान है, रसिक है, वो जो भाषा के रस में अभी जा रहा है, वो उसको भाषा का केवल मात्र शिव कहने से उसको नहीं लगता। वो जो उसका अनुभव हुआ है, अपने अनुभव को वो एक अपनी कविता में व्यक्त कर रहा है। सकल भुवनोदय वो स्थिति विनोदनो
<unintelligible>
अंतर्लीन विमर्शा।
हाँ,
अब ये सचमुच में ही कारिका, ये एक तरह का जो अंतर्लीन विमर्श है, पातु महेश Prakash मात्र तन, Prakash मात्र ही है स्वरूप जिसका, अंतर्लीन विमर्श, जिसने विमर्श को अपने ही अंदर लीन किया हुआ है, अपने ही अंदर लीन किया हुआ है अपने लहरों को, वो उस निमीलन समाधि के अंदर।
हम्म।
तो पातु महेश, ये वो जो अनुभव है, आध्यात्मिक अनुभव को भी हम अपनी जिस वाणी के द्वारा अभिव्यक्ति देना चाहते हैं, तो उस वाणी की एक उसका प्रयोजन भी होता है वो, क्योंकि श्रोता को वो शिव कहने मात्र से जो बात, शिव के माने Prakash, वश कांतव से अगर शिव को माने तो शिव के माने भी Prakash ही है।
हाँ जी, हाँ जी।
वो शिव Prakash जो है वो ये नहीं सिद्ध करता है कि अंतर्लीन विमर्शा, जब अंतर्लीन विमर्शा जब वो शिव का अर्थ नहीं आएगा, समझे ना। शिव पद जो है उसको क्वालिफाई इसलिए करने के लिए कह दिया कि ऐसा महेश, महान ईश जो है वो तो एक पद है, महान ईश, वो जो महेश है वो महान ईश है, तो वो अंतर्लीन विमर्श है। तो ऐसा महेश जो अपने को वो Prakash मात्र तन, वो Prakash स्वरूप ही है। ये वाणी का जो वैभव है, वाणी का वैभव भी है, और उस वैभव से जब हम मौन में जाते हैं, मौन की तरफ अग्रसर, वही वाणिया में थोड़ा अंतर्लीन विमर्शा के ऊपर ही अगर आप खड़े हो जाओगे तो आपको फिर बाकी की कारिका पढ़ो या ना पढ़ो कोई उसमें अपेक्षा है या नहीं है।
हाँ।
अंतर्लीन विमर्श, वो अंतर्लीन विमर्शा ऐसा Prakash,
हम्म।
ऐसा Prakash, और कह करके तुम you can go into silence, अनुभूति के क्षेत्र में तुम चले जाते हो और वो अनुभूति ही Prakash. अंतर्लीन विमर्शा पातु महेश Prakash मात्र तनु। बाकी का सब बोलने की जरूरत तब लगता है धीरे धीरे नहीं, ये इतना ही पर्याप्त है। अंतर्लीन विमर्शा इतना ही पर्याप्त है,
ठीक है।
Prakash मात्र तनु। तो ये Prakash शब्द जो है, एक ही शब्द जो है, उस संस्कृत का यही एक बड़ा बहुत ही अत्यंत विश्व की वैज्ञानिकता उसकी यही है सबसे बड़ी।
हाँ।
एक ही शब्द उसका आपको संस्कारित हो करके धीरे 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 वो बिल्कुल नितांत घोर भौतिकता में से और अपना जो जिज्ञासा है वो भी बड़ी, सबसे बड़ी बात यह है कि उसकी अपनी जो इच्छा है, अपनी उसकी जिज्ञासा जो है वो अगर जेन्युइन है, अगर वो सचमुच में ही संस्कृत के प्रति वो समर्पित हो गए, तो ये प्रोक्ता है या शब्द संस्कार है सा सिद्धि परमात्मना। ऐसा कोई कहने वाला शब्द कि जो शब्द का संस्कार है वही परमात्मा की सिद्धि है, ऐसा भर्तृहरि कहते हैं अपने उसके ब्रह्मकांड के अंदर।
जी।
शब्द संस्कार जो है तो वो शब्द का संस्कार करते करते हम ये अंतर्लीन विमर्श पातु महेश Prakash, लेकिन एक पूरा जो श्लोक है ये पूरा एक वाक्य है, एक वाक्य ये पूरे को अगर हम कहें कि एक पद है, ये पूरा ही एक पद है, जिसको मेमना सूत्र में कहा है ना कि ये ओम, ये क्या है, ये एक पद है ओम।
हम्म। हम्म।
ये त्रयम त्रिष्टुप स्त्री के अंत में कहा है नहीं,
जी जी। गृह्णात्योम इति पदम।
गृणात्युमिति पदम, ओम इति पदम, ओम संपूर्ण सृष्टि को समेट करके एक पद बन गया।
हम्म।
ऐसे ही पूरे का पूरा जो श्लोक जो है, पूरे का पूरा जो पद्य है, वो अंतर्लीन विमर्शा पातु महेश Prakash मात्र तनु, ये सारा ही एक शिवम महेश इस पद में ही सारा समाहित हो जाता है, इसी में सारा केंद्रित हो जाता है। तो जो मौलिक Prakash है, उस मौलिक Prakash के साथ और उस Prakash की जो नानात्व में विभूति है, उसका जो ऐश्वर्य है सृष्टि के अंदर, उस ऐश्वर्य की भी ओर ले जाता है और अंतर्लीन विमर्शा भी कर देता है। और बाह्य समाज बाहर जो है उसका निमीलन और उन्मीलन, शैव शास्त्र ने दोनों समाधियां मानी है उसकी, कि जब उन्मीलन होता है तो क्या है और निमीलन में क्या है, और उन्मीलन और निमीलन साइमल्टेनियसली चलते रहते हैं उसके अंदर, इसलिए वो विश्वातीत भी है और विश्वरूप भी है, दोनों तरह है उस प्रकार की।
हम्म। ठीक है।
आज का इतना काफी होगा।
<laughs> देखिए, आज की कई बातें स्पष्ट हुई, कई आयाम स्पष्ट हुए हैं, कुछ बातें जुड़ी भी हैं, लेकिन अभी भी कुछ और चीज़ें हैं जो मैं चाहूँगा कि अगले संवाद में इसको हम टेकअप करें। और अभी भी मुझे लगता है Prakash के बारे में और भी अधिक चर्चा करने की आवश्यकता है, क्योंकि Prakash के जो इमेजेस हैं उनके ऊपर मैं अभी चाहूँगा कि जब भी हम बात करें तो जो विभिन्न इमेजेस जैसे कि वैदिक संध्या में अलग अलग प्रकार के इमेजेस उभर कर आते हैं, फिर गायत्री के रूप में एक अपना ही इमेज है, या और प्रकार के अनेकानेक जो उपासना पद्धतियां हैं उनमें Prakash के अलग अलग रूप उभर के आते हैं। तो उनके ऊपर भी थोड़ी सी चर्चा की जाए। एक मैं जाते जाते आखिरी टिप्पणी चाहूँगा आपसे कि क्या वैष्णव दर्शन में या वैष्णविज्म में Prakash की क्या स्थिति है?
हाँ, वैष्णव आगमों में, वैष्णव पद्धति में
हाँ जी, हाँ जी।
वहां भी Prakash का वहां बहुत महत्व है। वैष्णव लोग भी उसको रंगों का संबंध तो Prakash के साथ ही है, इसलिए वो जो चाहे ये जो कृष्णोपासना वैष्णव उपासना में जो जहाँ भगवान राम की उपासना में लीन जो पद्धतियां हैं वैष्णव उपासना में, वो भगवान विष्णु को Prakash स्वरूप ही स्वीकार करते हैं।
हाँ, लेकिन ऐसा बहुत स्पष्ट रूप से तो नहीं मेरे ख्याल है सामने आता है।
जैसे हाँ, यस्य मैं बताता हूँ कि भगवान विष्णु का ध्यान एक जगह पर निरूपण करते हैं कि ये सीधा जो Prakash है, जो सूरज का Prakash है, तो उसके सामने आंखें नहीं जाती साधक की, और सूरज को सामने देखने से आंखों को ही बंद हो जाए, आंखों को ही नुकसान होने की संभावना हो जाती है।
जी।
तो वैष्णव उस Prakash को एक नॉर्मलाइज करते हैं।
हाँ जी, हाँ जी।
तो वो उसको क्या कहते हैं, मनस्तापतम शांतिम यस्य पादनखच्छटा शरद चंद्र इवा भाति तम वंदे नील चिन्मणिम। अब क्या कहा इस श्लोक देखो,
हाँ जी, हाँ जी।
मनस्ताप तमः शांति, मन, प्रत्येक जीव के मन के अंदर जो ताप है, हीट है, उसके अंदर जो दुख पीड़ा का संताप है, ताप और तमह और अंधकार जो अज्ञान है, मनस्ताप तमह शांति, इन दोनों की शांति के लिए यस्य पाद नख छटा, ये पांव के नाखून की छटा, छटा माने कांति, Prakash, यस्य पाद नख छटा, जिसके पांव के नाखून की छटा जो है वो शरद चंद्र इवा भाति, वो शरद ऋतु के चंद्रमा की तरह प्रकाशित कर देता है।
हम्म। हाँ जी। हम्म।
तम वंदे नील चिन्मणिम, नील जो चिन्मणि है, अब ये चिन्मणि क्या बना आपका?
हम्म।
चेतना भी आई और मणि भी, मणि का महात्म्य क्या है और शरद चंद्र का क्या है? शरद चंद्र एक ऐसा मीठा Prakash जो चंद्रमा जो है वो अंधकार का भी नाश करता है, पूर्णिमा का चंद्रमा,
हम्म। हाँ जी, हाँ जी।
और अंधकार के साथ साथ ताप का भी नाश करता है।
हम्म।
तो इसलिए शरद चंद्र इवा भाति तम वंदे नील चिन्मणि, और वो बड़ा ग्लेरिंग जो Prakash है, जो बहुत चमक मारता है, बहुत ही ज्यादा है, उन्हें चिन्मणि, वो चैतन्य रूप नील चिन्मणि है, नील रंग उसको दे दिया, थोड़ा सा
जी जी।
श्यामल वर्ण दे दिया, Prakash को थोड़ा श्यामल कर दिया। और ये छांदोग्य उपनिषद के अंदर भी ये वहां उसने कहा है कि वो जो सूर्यांतरवर्ती जो पुरुष है वो कृष्ण, वो जो कृष्ण है वो श्याम है जो, तो वो लोग भी, और कहीं पर मधुसूदन सरस्वती जैसे लोग जो हैं वो भी अस्माकं तु तदेव लोचन चमत्काराय भूयाच्चिरम कालिंदी नलिनेशु पुलिनेशु यत् किमपि तम नीलम तमो धावति। वो उसे नीला तम, वो जमुना के किनारों पर वो जो नीला Prakash दौड़ा फिरता है बच्चे के रूप में,
हाँ जी, हाँ जी।
उसको देखने का प्रयास करते हैं। ब्रह्माद्वैती आचार्य शंकर के बाद एक बहुत ही मेधावी जो वेदांतिस्ट हुए, अद्वैत वेदांत के परमाचार्य रहे, वो भी अपने श्लोकों में ध्यानाभ्यास समाहितेन मनसा यन्निर्गुणम निष्क्रियम ज्योतिः किंचन योगिनो यदि परम पश्यन्ति पश्यन्तु ते अस्माकं तु तदेव लोचन चमत्काराय भूयाच्चिरम कालिंदी पुलिनेषु यत् किमपि तन्नीलं तमो धावति। कालिंदी के पुलिनों में, कालिंदी यमुना के रेत के ऊपर दौड़ता हुआ वो जो नील चिन्मणि है, वो नील Prakash जो है, वो नील Prakash जो है, हम उसको देखना चाहते हैं, वो हमारा ध्येय है।
हम्म।
तो वैष्णवों ने ये, क्योंकि Prakash के साथ ही सब खेलते हैं, राम को भी जब राम के भी ध्यान श्लोक इनके देखोगे या इनके वर्णन देखोगे तो वहां श्याम अंधकार नहीं है, वहां पर वो अंधकार Prakash की ही विभूति है।
हाँ जी, हाँ जी। हम्म।
ये चंद्रमा, ये रात्रि जो है, रात्रि ना हो तो ये अंधकार ना हो तो चंद्रमा का कोई महात्म्य बनेगा नहीं। ये चंद्रमा की जो प्रकाशात्मकता है, ये जो रात्रि के जो नक्षत्रों का इतना Prakash है, जितनी यूनिवर्सलिटी है, सूरज के Prakash में तो सारी एक ही हो जाए, गुमसुम सब के अकेला सूर्य, लेकिन रात्रि में नानात्व प्रकट होता है।
हम्म।
जो अनेकता है उसका Prakash तो रात्रि में दिखाई देता है, वो दिन में दिखाई देता है Prakash.
हाँ जी।
दिन के Prakash में तो सिर्फ एक ही है सूर्य बस, that's all. लेकिन रात्रि के Prakash में चंद्रमा भी है, नक्षत्र भी है और शेष भी जो है वो भी सब है उसके अंदर। तो उन्होंने उसे शरद चंद्र इवाभाति तम बंदे नील चिन्मणि, उसे नील चिन्मणि के रूप में। वैष्णव लोग भी Prakash के ही उपासक हैं, प्रकाशोपासना को, लेकिन सभी साधक जो हैं वो उसमें अपनी जो रागात्मिका वृत्ति होती है।
हाँ जी, हाँ जी।
दर्शन पढ़ने के बाद भी हम लोग इस पक्ष में नहीं हैं कि दार्शनिक के माने निराही कोई कठोर बुद्धि या कठोर उसमें तर्क, ऐसा नहीं। जो वो लोग कहते थे कि नहीं, वैतंडिक से बचना चाहिए, वितंडा में नहीं जाना चाहिए, इसलिए वैतंडिक से बचने का प्रयास करते रहे। तो लेकिन बौद्धिकता को उन्होंने रंजित किया अपने राग से, अपना बोध जो है, बोध को भी, उसको भी उन्होंने अपनी रागात्मकता वृत्ति का, रागात्मकता वृत्ति ही उनकी भक्ति के रूप में परिणत हुई। Kashmir Shaivism में भी शैव भक्ति के रूप में परिणत हुई है, और अरविंद दर्शन के अंदर भी वो शक्ति भक्ति के रूप में परिणत हुई है, और वैष्णवों के अंदर भी वही भक्ति के रूप में परिणत हुई है।
हम्म। ठीक है।
रागात्मिका अंतःकरण वृत्ति है, वो रागात्मिका, उस रागात्मिका उसे नीलम तमो धावती।
जी।
अब किसी को नील Prakash बहुत अच्छा लगता है और शाक्तों को लाल Prakash बहुत अच्छा लगता है। तो भगवती का उसमें जब वो ध्यान करते हैं भगवती का प्रातः काल जो भरी हुए उषा सूक्त है, उषा सूक्त में भगवती त्रिपुरा का ध्यान करते हैं।
हाँ जी।
लाल साड़ी, लाल वस्त्रों में सज्जित, लाल ही लाल चतुर्दिक, कैसे प्रातः काल के जो शेड्स तो सभी उसमें Prakash के ही शेड्स हैं सारे के सारे,
ठीक है।
वैष्णव में भी, शैवों में भी, शाक्तों में।
हाँ जी, तो मैं वही कह रहा था कि ये जो Prakash के अलग अलग तरह के शेड्स हैं, इनके ऊपर अगली चर्चा जो है इसी के ऊपर हम करें कि कितने भिन्न भिन्न प्रकार के जो इमेजेस Prakash को लेकर के और उनके प्रति एक जो उपासना का भाव रहा है, तो उसके ऊपर एक चर्चा और अपेक्षित है।
हाँ हाँ, चलो बोलो आगे की बात।
लेकिन यह है कि आपने मेरे लिए ये चीज़ें बड़ी स्पष्ट की हैं, इन तीनों का संबंध। चलिए, प्रसंगवश ये वैष्णव दर्शन की भी बात हो गई, उसमें भी प्रकाशोपासना की, तो उसके लिए धन्यवाद करता हूँ <laughs> कि ये दिशा निर्देश मिलने के लिए और ये स्पष्ट करने के लिए।
हाँ हाँ,
इसको कंटिन्यू करते हैं अगले Prakash के विविध विविध जो आयाम हैं उनके ऊपर थोड़ी सी चर्चा अगली करेंगे।
ना प्रकाशोपासना।
तो इन्हीं सब शब्दों के साथ एक बार धन्यवाद करते हुए आज का समापन करते हैं और फिर अगली बात करेंगे।
ओम, ओम शांति शांति शांति।